नमस्कार दोस्तों। दोस्तों बिहार में STET के लिए बहुत बड़ी वैकेंसी निकाल दी गई है। यहाँ पे ऑनलाइन उसका कब से फॉर्म भरा जाएगा, कौन कौन से लोग अप्लाई करेंगे, ये सारा डिटेल हम देखेंगे। दोस्तों देखिए, हम पूरा डिटेल्स देखते हैं। यहाँ से देखिए, बिहार STET ऑनलाइन फॉर्म आपको छः नौ दो हज़ार उन्नीस को अपडेट किया गया है और कब से फॉर्म भराएगा इसका पूरा डिटेल्स हम देखेंगे। जो लोग एलिजिबल हैं इसमें अप्लाई करेंगे, ठीक है। और इसके बाद देखिए, का डेट दिया गया है यहाँ पे नौ नौ दो हज़ार उन्नीस, यानी कि बिहार STET के लिए आप अप्लाई करेंगे ताकि आप बिहार में शिक्षक बन सकें, ठीक है। और इसमें दो फेज के लिए, दो पेपर के लिए इसमें आपको फॉर्म भर सकते हैं। और इसमें देखिए लास्ट डेट नौ दिन के लिए आपको फॉर्म इसमें अप्लाई करना है, यानी कि स्टार्टिंग आपको नौ तारीख से होगा, अठारह तारीख तक आप इसमें लास्ट डेट दिया गया है। नवंबर में इसके एडमिट कार्ड डाउनलोड होंगे और एग्जाम भी सात नवंबर से कराया जाएगा। और इसके बाद देखिए जनरल ओबीसी कैंडिडेट जो हैं पेपर वन और पेपर टू के लिए यहाँ पे चार सौ रुपये लगेंगे। अरे दोनों भरते हैं तो छः सौ रुपये लगेंगे। S C S T P W candidate के लिए paper one and paper two के लिए दो सौ रुपये लगेंगे। यदि दोनों भरते हैं तो आपको तीन सौ रुपये यहाँ पे देने हैं। पे, पेमेंट जो करना है आपको ऑनलाइन करना है, ऑनलाइन फॉर्म भी आपको अप्लाई करना है। सैंतीस हज़ार प्लस वैकेंसी निकाली गई है। और यहाँ पे देखिए पेपर वन के लिए और पेपर टू के लिए अलग अलग यहाँ पे वैकेंसी दी गई है। यहाँ पे state for secondary school with subject wise post, और यहाँ पर सेकंड में दिया गया है S T T for higher secondary school with subject wise post, यानी कि हायर सेकेंडरी स्कूल के लिए और यहाँ पे सेकेंडरी स्कूल के लिए, दोनों के लिए यहाँ पे पोस्ट दी गई है। इंग्लिश में आप देख सकते हैं पाँच हज़ार चौवन पोस्ट है, मैथ में आप देख सकते हैं पाँच हज़ार चौवन पोस्ट है, साइंस में पाँच हज़ार चौवन पोस्ट है, सोशल साइंस में पाँच हज़ार चौवन पोस्ट है, हिंदी में यहाँ पर तीन हज़ार पोस्ट है, संस्कृत में यहाँ पर एक हज़ार चौवन पोस्ट है, उर्दू में यहाँ पे एक हज़ार पोस्ट दिया गया है। वैसे यहाँ पर टोटल जो पोस्ट दी गई है आपकी सेकेंडरी के लिए पच्चीस हज़ार दो सौ सत्तर पोस्ट दी गई है। इसके बाद यहाँ पे आप देखिए हायर सेकेंडरी के लिए यहाँ पर पोस्ट जो दी गई, इंग्लिश के लिए दो दो हज़ार एक सौ पच्चीस, मैथ के लिए दो हज़ार एक सौ चार और फिजिक्स के लिए तेईस सौ चौरासी, केमिस्ट्री के लिए बाईस सौ इक्कीस, जूलॉजी के लिए यहाँ पर सात सौ तेईस, बॉटनी के लिए आठ सौ पैंतीस, कंप्यूटर साइंस के लिए सोलह सौ तिहत्तर, यानी कि टोटल जो यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट जो दी गई है बारह हज़ार पैंसठ पोस्ट दी गई है। इसके बाद क्वालिफिकेशन कहा जा रहा है।
क्वालिफिकेशन की यहाँ पे बात करेंगे। दोस्तों जो भी ऊपर पोस्ट दिए गए हैं उसके हिसाब से आपको इसमें एलिजिबिलिटी मांगी गई है। जैसे में हम देखेंगे यहाँ पे एजेंशियल मतलब जो रिक्वायरमेंट आपकी क्वालिफिकेशन की है, यहाँ पे candidate have BEd passed from recognise university will be eligible for Bihar STET online form 2019। और यहाँ पे कहा जा रहा है, यहाँ पे candidate candidate having graduate in related subject from recognise university will be eligible for the Bihar STET online form 2019। Desired qualification क्या होनी चाहिए? Desired qualification candidate having post graduate subject, post graduate आपके हैं तो इसमें डिजायर्ड क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है। मोड ऑफ सिलेक्शन क्या है, यहाँ पे मोड ऑफ सिलेक्शन आपका देख लीजिए। Selection will be based on the marks score in entrance exam, entrance exam लिए जाएंगे and accordance to that merit list, उसका मेरिट लिस्ट बनेगा। Will be prepared on the basis of merit list candidate will be selected. Cut off marks आप यहाँ पर दे दिया गया है, जनरल के लिए 50% और रिजर्व कैटेगरी के लिए यहाँ पे 45%। और भी यदि आप इसका जो नोटिफिकेशन है उसको बहुत चलिए देख लेते हैं थोड़ा, उसमें क्या कहा जा रहा है। यहाँ से हम उसका नोटिफिकेशन और यहाँ से दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं क्लिक करके। 9 तारीख को लिंक एक्टिव हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ से वेबसाइट विजिट करेंगे, नोटिफिकेशन क्या है इसको चलिए देख लेते हैं। वही चीज़ दोस्तों यहाँ पे देखेंगे, नोटिफिकेशन में भी वही चीज़ दिया गया है। नोटिफिकेशन थोड़ा सा हम देखेंगे, ज़्यादा इस पर ध्यान नहीं देंगे। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा ये आपकी STET का एग्ज़ाम लिया जाएगा इसमें। और एग्ज़ाम ये बेसिकली आपको टीचर बनने के लिए है, जो बीएड कर चुके हैं लोग और ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, वो अप्लाई इसमें करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर पूरा डिटेल्स दिया गया है और यहाँ से आप देख सकते हैं वही चीज़ जो मैंने बताया है वही यहाँ पे प्रारूप दी गई है कि पेपर वन के लिए कितने लोग इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं, पेपर टू के लिए इसमें कितने लोग अप्लाई कर सकते हैं। पेपर वन में जो शिक्षक बनेंगे, माध्यमिक शिक्षक जो होंगे 9 से लेकर 10 तक के यहाँ पे दिया गया दिया गया है पेपर वन के लिए। और उच्च माध्यमिक शिक्षक जो होंगे वर्ग 11 और 12 के लिए विद्यालय में उनकी चयन की जाएगी STET के लिए। यहाँ पे देख सकते हैं पूरा वैकेंसी जो मैंने ऊपर बताया है, चयन प्रक्रिया भी ऊपर मैंने बता चुका है, बता चुके हैं, वहाँ पे चयन प्रक्रिया भी दिया गया है। आवेदन के लिए यहाँ पे तिथि दी गई है, आप देख सकते हैं यहाँ पे 9/9 से लेकर 18/9 तक आवेदन इसमें करना है। वेबसाइट का यहाँ पे लिंक दे दिया गया है, आप वेबसाइट यहाँ से विजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरा डिटेल्स है, और भी कोई यदि आपको जानकारी चाहिए तो कमेंट कर सकते हैं।